आज नासा ने ISRO की तरह अपनी इस फैलने वाली हवाई ब्रेक का सफल टेस्ट किया। इसका फ़ायदा क्या है? जब space से कुछ सामान पृथ्वी या मंगल जैसे वातावरण में नीचे आने लगता है तो हवा के रेसिस्टेंस से गर्मी पैदा होती है, जिसे अब तक ये फिक्स्ड गर्मी कवच झेलता था और इसी के कारण हमारा सामान कुछ धीरे भी हो जाता था। लेकिन इनसे बस हम मंगल पे डेढ़ टन तक के सामान भेजने में सक्षम है। अब भविष्य में जब इससे भारी सामान भेजना होगा तो वो और ज़्यादा तेज़ी से नीचे आएगा, जिसके लिए ये फैलने वाली हवाई ब्रेक बनाई है, जो कि गर्मी कवच का भी काम करती है। ISRO और नासा के डिज़ाइन में क्या अंतर है? ISRO का करीब एक मीटर फैला था, वहीं नासा का छह मीटर फैला था, जिसे जल्द ही बढ़ा के ये दस मीटर तक फैलाने वाले हैं। यानी नासा वाला इतना विशाल और मज़बूत है कि ये कुछ ही सालों में मंगल पे बीस टन तक का सामान पहुँचाने की सहायता करते हुए दिखेगा। वहीं ISRO ने अपनी इंजीनियरिंग कैपेबिलिटी दिखाई है कि भविष्य में जब भारत को मंगल की भूमि पे कुछ भेजना होगा तो हम भी ऐसा कुछ बना सकते हैं।